हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने infinix note 30 Android mobile phone में आप अपनी डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना recover कैसे कर सकते हैं। आज के इस video में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना दो तरीकों से recover कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जिससे आपकी फोटो या video recover हो जाएगी। और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को recover कर सकते हैं। तो आज की इस video बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को recover कर पाएंगे। तो चलिए video को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन किया है। अब देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर एक फोटो है, ठीक है, ये वाला एक फोटो है। इस फोटो को मैं बड़ा करके दिखा देता हूँ। देखिए एक ये वाला फोटो है, कूलर का फोटो है। इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इसे recover करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए इस फोटो को मैं यहाँ से पहले तो इसे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। ये मैंने डिलीट कर दिया, फोटो यहाँ से हट चुका है। अब देखिए इस फोटो को recover करने के लिए आपको करना क्या है, आपके जो फ़ोन की जो गैलरी है ना <coughs> गैलरी है ना, इसमें आपको नीचे की साइड ये चौथे नंबर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन दे रखा है, लाइब्रेरी पे आपको टैप करना है। तो आपका ना ये वाला पेज आएगा, ठीक है। इस पेज में आपको ऊपर की साइड चौथे नंबर पे ट्रैश का पेज है, ट्रैश के इस पेज ऑप्शन पे टैप करना है, ट्रैश पे, ठीक है। तो आपका ये ट्रैश वाला पेज आएगा। ट्रैश वाला पेज एक तरीके से डिलीट का पेज होता है, ठीक है ना। आप जितने भी फोटो या video delete करते हैं अपनी गैलरी में, वो सारी की सारी यहाँ पे जमा हो जाती है, ठीक है। आप देख सकते हैं जो फोटो मैंने डिलीट किया था यहाँ पर वो यहाँ पे आ रखा है, ठीक है। इस फोटो को recover करने के लिए आपको इस फोटो को बड़ा करना है और यहाँ पर देखिए रिस्टोर का ये ऑप्शन है, रिस्टोर पर टैप करना है, इससे आपका ये फोटो recover हो जाएगा। और दूसरा तरीका ये होता है recover करने का, देखिए यहाँ पर इस फोटो को आप उंगली से दबा के रखेंगे ना तो एक राइट टिक लग जाएगा। इसी तरीके से आप जो है और भी मल्टीपल फोटोज यहाँ पर वीडियोस सेलेक्ट कर सकते हैं एक ही साथ, आप जो है काफ़ी सारी फोटो या video को recover कर सकते हैं, ठीक है, इस राइट टिक लगा के इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको नीचे रिस्टोर पे टैप करना है। अब एक बार और आपको इसे रिस्टोर पे टैप करना है, आपकी जो फोटो होगी recover हो जाएगी और आपके फ़ोन की गैलरी में वापस चली जाएगी, ठीक है। हम यहाँ पे चेक भी कर लेते हैं एक बार, तो ये देखेंगे कि यहाँ पर ये देखिए फोटो अपनी जगह पे यहाँ पे अपनी जगह पे वापस आ चुकी है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप जो अपने फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को recover कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है, ठीक है, कि आप डिलीट करने के बाद आप उसे कितने दिन में recover कर पाते हैं, ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ लिमिट कितने दिन की होती है। देखिए इसके लिए आपको समझने के लिए ट्रैश वाले पेज में आना है और यहाँ पे देखिए दो जगह पे लिखा हुआ है। एक तो दूसरी लाइन में लिखा हुआ है सिक्सटी डेज, यानी कि साठ दिनों के अंदर, यानी कि लगभग दो महीने के अंदर आप जो है फोटो या video को यहाँ से recover कर सकते हैं। और देखिए जो आखिरी की लाइन में लिखा हुआ है थर्टी डेज, यानी कि तीस दिन, यानी कि लगभग एक महीने के अंदर भी आप जो है यहाँ से डिलीट हो चुकी फोटो या video को recover कर सकते हैं। लेकिन ये साठ दिन और ये तीस दिन दोनों अलग अलग तरीके से काम करते हैं, ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। देखिए आपको ना बैक पेज पे आना है, इस वाले पेज पे आप देखेंगे कि आपकी फ़ोन की गैलरी में सबसे ऊपर ये प्रोफाइल पिक्चर होती है राइट साइड के टॉप पे, ठीक है। इसे टैप करेंगे तो आपका एक पेज आएगा ये वाला। इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, ठीक है। तो बैकअप की सेटिंग है ना, तो ये बैकअप की सेटिंग आपको ये ऑफ लिखा हुआ है यहाँ पे, क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को बंद कर रखा है। तो आप ये जो नीचे की साइड ऑन का बटन है, इस ऑन के बटन को टैप करके इस बैकअप सेटिंग को अगर चालू कर देते हैं, चालू करने के बाद अगर आप किसी भी फोटो या video को डिलीट करेंगे ना, तो वो फोटो या video आपकी यहाँ पे ट्रेस वाले पेज में साठ दिनों तक पड़ी रहेगी, ठीक है ना। जिस डेट को डिलीट करेंगे उसके आने वाले साठ दिनों तक यहाँ पे पड़ी रहेगी। साठ दिन के अंदर आप उसे रिकवर कर सकते हैं। साठ दिन में रिकवर नहीं किया तो साठ दिन बाद जो है ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से भी डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो ये साठ दिन ऐसे काम करते हैं। अब देखिए अगर आप इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देंगे, बंद करने के बाद अगर आप किसी भी फोटो या video को डिलीट करेंगे तो वो आपकी फोटो या video ना इस ट्रैश वाले पेज में तीस दिनों तक पड़ी रहेगी, ठीक है। तीस दिन के अंदर आप रिकवर कर सकते हैं। तीस दिन के बाद रिकवर नहीं किया तीस दिन के अंदर तो तीस दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट डिलीट हो जाएगी यहाँ से भी। तो आपको समझ में आ गया साठ दिन और ये तीस दिन कैसे काम करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को आप रिकवर कर सकते हैं, ठीक है।